नमस्कार दोस्तो धर्ती पूत्र चैनल पर आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त मेग सिंग भाटे दोस्तो एक किसान जब खेती करता है तो उसके सामने कई प्रकार के समस्या आती है जिनमें एक बड़ी समस्या होती है जंगली जानवर हमारी यहां पर नील गाए और जो सुअर होते है इस तरह की जानवर होने काफी नुकसान किया इसके बार खेत में जटका मसिन लगा रखी यह चारो narratives करण लगा हुआ है लेकिन फिर भी यह जो जानवर है वो किसी तरीके से खेत में घुचजाते है और यह पॉसिबल नहीं है कि मैं तीनों खेतों की एक स पिछले साल जब ये मिला था तो नन्हा सा प्यारा सा क्यूट सा लग रहा था और तब से ये हमारे साथ वफादार बना हुआ है चाहे दिन हो चाहे रात हो चाहे सर्दी हो फिर या फिर गर्मी या फिर बरसाथ हो कालू हमारे खेतों का चकर लगाता रहता है और अपनी चोकीदारी पूरी तरीके से करता रहता है कोई भी जानवर खेत में घुसता है तो ये उसे भगा देता है और ये आवाज भी लगा देता है जब ये भूंगता है तो पता चल जाता है कि खेत में कोई जानवर घुसाया है तो आप ये कर सकते हो कि ये लगबग एक चोकीदार से भी ज़्यादा हमारे यहां पर काम कर रहा है इसके बदले में मैं इसे देता हूँ थोड़ा सा प्यार और इसको खाने के लिए भर पेट रोटिया बस कालू को इतना ही चाहिए और ये पूरी तरीके से वभादार बना हुआ है